पुष्पा ने पुलिस वाली से बात किया ताकि पुलिस ने जिस तरह से दीप्ति के फ़ोन में ट्रैकर लगाया था, उसी तरह से सारन खत्री के घर में भी ट्रैकर लगवा दे। पुष्पा ने पुलिस वाली से बात किया ताकि पुलिस ने जिस तरह से दीप्ति के फ़ोन में ट्रैकर लगाया था, उसी तरह सारन खत्री के फ़ोन में भी ट्रैकर लगाने की बात की पुष्पा ने, ताकि पुष्पा जान पाए कि सारन आगे का प्लान क्या करने वाला है, उसका प्लान आगे का क्या होने वाला है। ट्रैकर लगाने के बाद पुष्पा को पता चलता है कि सारन को कोई मारने वाला है। यह खबर सुनते ही बापोदरा, पुष्पा और बाकी लोग ये सोचने लग जाते हैं कि अगर सारन खत्री को मार दिया गया तो इस केस से जुड़ा वो शख्स नहीं मिल पाएगा जिसकी तलाश है उन्हें। अब पुष्पा जैसे तैसे करके सारन की जान बचाएगी ताकि उसके ज़रिए पुष्पा ये पता लगा पाए कि इस घटना के असली पीछे कौन है। ये सुनते ही बापोदरा, पुष्पा और बाकी लोग ये सोचने लग जाते हैं कि अगर सारन खत्री को मार दिया गया तो स्वरा के केस के बारे में किसी को कुछ पता नहीं चल पाएगा। पुष्पा जैसे तैसे करके सारन की जान बचाएगी ताकि उसके ज़रिए पुष्पा ये पता लगा पाए कि आखिर वो कौन था जिसके पास वो सारन गया था। अश्विन को दीप्ति की चिंता हो रही है, उसे लग रहा है कि कोई दीप्ति को भी नुकसान पहुँचा सकता है, ऐसा अश्विन इसलिए सोचता है क्योंकि दीप्ति भी इस केस से जुड़ी हुई है। सारन देख लेता है कि पुष्पा और बापोदरा उसके कमरे की तरफ़ इशारा करते हुए घूंघट वाली औरत से कुछ कह रहे थे, लेकिन सारन को ये पता नहीं चल पाता है कि वो लोग किस बारे में बात कर रहे थे और घूंघट वाली औरत से क्या बातें कर रहे थे। सारन को नहीं पता है कि वो घूंघट वाली औरत कोई और नहीं बल्कि पुलिस वाली है।